हेलो आप दिवन कैसे हैं आप सभी अच्छे होंगे आज की वीडियो में बात करेंगे हम SSC MTS वलदार के एक्जाम डेट के रिगाडिंग तो ओपिशल नोटिफिक्शन आपको कब तक देखने को मिल सकता है और इसकी एक्जाम डेट आके आपके क्या हो सकती है और एप्लिके लबबग मेंशन के हो था कि आपके एक्जाम अप्रेल मेहने में होंगे तो आपके लबबग मार्च एंडिंग आ गया है और भी तक आपके लबबग एक्जाम डेट के नोटिस का कोई पता नहीं है तो मैं आपको बता दू कि आपको नोटिस कब तक देखने को मिल सकता है तो notice या तो आज भी आपको आने की possibility बन सकती है या पर इस March मेहने के end तक आपको exam date के regarding notice मिल जाएगा क्योंकि एक मेहने पहले लबग exam का notice आ जाता है तो आपके April में exam है तो एक मेहने पहले आपको March के end दिन तक आपको exam का notification यानि के exam date का notice इनको देना ही पड़ेगा है यानि क मार्च के end तक आपको notice मिल जाएगा और notice आने के बाद लबग आपके चाथ आट दिन बाद लबग आपके application status जारी हो जाएगे यानि कि 10 अप्रेल के आजपास आपको लबग application status देखने को मिल जाएगे और लबग आपके 25 अप्रेल के बाद आपको exam date देखने को मिल जकती यानि कि मान के चलो के आपके एक्जाम 20 अपरिल के बाद यानि कि अभी आपके पास लबग 20 से 25 दिन आपके पास बच्छे है तो अपने त्यारी को बैतर करें और admin card आपके लबग यानि कि exam city आपके जैसे कि आपके exam लबग मान लो कि 25 अपरिल को है तो उसे लबग 10 दिन पह करना admin card download कर पाएंगी तो यह पूरी update आपको कैसे लगी तो इसी के डिगरिंग आपको सारी जानकर आपको देखने को मिलेगी और exam का notice भी आपको जल्द देखने को मिलेगा वह भी सकता है आज भी आपको देखने को मिलेगा पर ज्यादा possibility आपको यह है कि इसी मंत में आपको